मूवी की शुरुआत में हमें ग्रेग नाम का पुलिस वाला दिखाया जाता है, जिसे अच्छे कामों के लिए अरेस्ट किया जा रहा था और फिर हमें कुछ महीनों पुराना सीन दिखाया जाता है, जहां ग्रेग अपने पार्टनर्स के साथ पेट्रोलिंग कर रहा था, जिस दौरान उन्हें एक सस्पिशियस आदमी नजर आ जाता है, जिसे वो लोग चेस करने लगते हैं। मगर वो आदमी काफी ज्यादा चालू था, जो उन्हें बेवकूफ बनाकर भागने में कामयाब हो जाता है, जिस बात पर ग्रेग के पार्टनर्स एंटोइन और यश काफी ज्यादा अपसेट थे। तो एंटोइन कुछ सोचकर अपने इन्फॉर्मर को कॉल लगा देता है, जिससे उन्हें एक छोटे मोटे ड्रग डीलर के बारे में पता चल जाता है। तो एंटोइन और यश डील के बहाने से ड्रग डीलर के एरिया में चले जाते हैं, जहां वो बैड गाइस को बेवकूफ बनाकर ड्रग डीलर को कैप्चर कर लेते हैं। मगर ये बंदा तो छोटा मोटा डीलर था, जिसको पकड़ने के लिए इनकी टीम को कोई भी क्रेडिट नहीं मिलता है। साथ ही पुलिस डिपार्टमेंट का हेड जेरोम इन्हें अच्छे से सुना देता है कि तुम्हें बिग टाइम ड्रग डीलर्स को पकड़ने का काम दिया गया था, मगर तुम लोग तो छोटे मोटे चिंदी चोरों को अरेस्ट कर रहे हो। यकीन मानो ग्रेग, मैं तंग आ चुका हूँ। जिस बात पर ग्रेग काफी ज्यादा कंफ्यूज था कि उसके बॉस इतने ज्यादा हाइपर क्यों हो रहे हैं। तो जेरोम उसे क्लियर कर देता है कि हायरअप्स उनके डिपार्टमेंट पर प्रेशर बना रहे हैं, जिसके चलते उनके डिपार्टमेंट को अच्छे रिजल्ट शो करने होंगे, वरना हमारे डिपार्टमेंट को रीऑर्गेनाइज कर दिया जाएगा। तो बेहतर होगा तुम्हारी टीम छोटे मोटे ड्रग डीलर्स को छोड़कर कार्टल्स पर नजर बनाए। जो बात सुनकर ग्रेग सीरियस हो जाता है, क्योंकि वो कार्टल से पंगा नहीं लेना चाहता। वहीं एंटोइन अपनी इन्फॉर्मर आमिल से मिलने चला जाता है, जो कि तगड़ी वाली नशेड़ी थी। तो एंटोइन प्रीवियस इंटेल के लिए लेडी को थोड़ा सा ड्रग सप्लाई कर देता है, ताकि वो लेडी एंटोइन को इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करती रहे। जिसके बाद ये तीनों पेट्रोलिंग पर निकल जाते, जहां यश अपने पार्टनर्स को इन्फॉर्म कर देता है कि उसकी वाइफ प्रेग्नेंट हो चुकी है, जिसके लिए ग्रेग और एंटोइन उसे कॉन्ग्रेचुलेट करने लगते। मगर फिलहाल के लिए उन्हें अपना अरेस्ट कोटा पूरा करना होगा, जिसके लिए वो अपने दूसरे इन्फॉर्मर के पास चले जाते हैं, जो कि असल में सिगरेट्स बेचा करता था। मगर उस बंदे के पास इनके लायक कोई भी जानकारी नहीं थी, तो ये लोग कुछ सोचकर मार्केट चले जाते हैं, जहां भी उन्हें किसी भी तरह का क्राइम होते हुए नजर नहीं आता है। जिस बात पर ये तीनों काफी ज्यादा अपसेट थे, पर तभी इनके रेडियो पर कार चोरी की रिपोर्ट आने लगती है। तो ये लोग जल्दी से चोरी हुई कार का पीछा करने लगते हैं, जिसे फॉलो करते हुए वो लोग एक गैंग के एरिया में चले जाते हैं। मगर वो कार चोर काफी ज्यादा चालू था, जो इन्हें चकमा देकर कार को छुपा देता है, जिस बात का एहसास पुलिस वालों को हो चुका था। तो वो लोग गैंग एरिया में जाकर पूछताछ करने लगते हैं, मगर ये बात टीमैक्स नाम के बंदे को पसंद नहीं आती है, जिससे टीमैक्स और पुलिस वालों के बीच कहा सुनी हो जाती है, क्योंकि पुलिस वाले उसके वेयर हाउस की चेकिंग करना चाहते थे।
मगर टीमैक्स उन्हें क्लियर कर देता है कि अब तुम्हारे पास दो ही ऑप्शन है, जहां तुम चुपचाप वापस जा सकते हो या तुम अंदर जाकर कार की चेकिंग कर सकते हो, मगर मैं इस बात की गारंटी नहीं दे सकता कि तुम में से कोई इंजर्ड भी हो सकता है। ऑब्वियसली टीमैक्स उन्हें डराने की कोशिश कर रहा था, जिस बात को सुनकर ये लोग सीरियस हो जाते हैं, क्योंकि वो फिलहाल के लिए टीमैक्स से पंगा नहीं ले सकते थे, तो वो चुपचाप यहाँ से चले जाते हैं। जिसके बाद ये लोग अपने पार्टनर यश के घर चले जाते हैं, जहाँ उसकी वाइफ नोरा नाइन मंथ प्रेग्नेंट थी, तो वो लेडी को कॉन्ग्रेचुलेट करने लगते हैं और बातों ही बातों में नोरा को एहसास हो जाता है कि जल्द ही बेबी होने वाला है। तो ये लोग नोरा को लेकर हॉस्पिटल चले जाते हैं, जहां सारे प्रोसेस के बाद यश का एक बेबी बॉय हो जाता है। तो फादर बनने की खुशी में यश अपने दोस्तों को पार्टी देने लगता है, जहां पर ये लोग खूब सारा एंजॉय करने लगते हैं। जिसके बाद हमें अगले दिन का सीन दिखाया जाता है, जहां पुलिस चीफ जेरोम ग्रेग से मिलने आया हुआ था। तो वो ग्रेग को एक वीडियो शो करने लगता है, जहां एक बंदे को ब्रूटली टॉर्चर किया जा रहा था। तो ग्रेग ये सब देखकर काफी ज्यादा कंफ्यूज था, जिस पर जेरोम उसे क्लियर कर देता है कि जिस बंदे को कूटा जा रहा है वो एक छोटा मोटा चोर है, मगर उसने अनजाने में एक ड्रग रनर को लूट लिया था, जिसके लिए अब उसे ब्रूटली टॉर्चर किया जा रहा है। यकीन मानो ग्रेग इस केस में बिग प्लेयर्स शामिल हैं, जिन्हें जल्द से जल्द पकड़ना होगा। और ऐसा कहते हुए जेरोम ग्रेग को ये केस हैंडओवर कर देता है, जो बात जेरोम को बिल्कुल भी पसंद नहीं आती है, क्योंकि उसकी टीम किसी भी तरह के खतरनाक मिशंस को नहीं करती थी। मगर जेरोम के काफी इंसिस्ट करने पर ग्रेग मान जाता है, मगर उसे इस ड्रग कार्टेल के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं थी, जिसका पता लगाने के लिए एंटोइन आमिल से मिलने चला जाता है, जो ये बात जानकर काफी ज्यादा शौक थी कि पुलिस वाले एक ड्रग कार्टेल से पंगा लेना चाहते हैं, तो वो एंटोइन को वार्न कर देती है कि जिस कार्टेल को तुम लोग इन्वेस्टिगेट करना चाहते हो वो बहुत ही खतरनाक है, क्योंकि वो लोग किसी भी चीज की परवाह नहीं करते हैं और ना ही उन्हें तुम्हारे लॉ और ऑर्डर से कोई फर्क पड़ता है, यानी वो लोग बिना हेजिटेशन के पुलिस वालों पर गोली चला सकते हैं। मगर एंटोइन फिर भी इस कार्टेल के बारे में इन्फो जानना चाहता था, तो एमएल उसे क्लियर कर देती है कि इन्फो तो तुम्हें मिल जाएगी, मगर तुम्हें इस काम के लिए पांच किलो ड्रग्स देने होंगे, जो अपने आप में काफी बड़ी अमाउंट थी। साथ ही ये लोग इतना ड्रग्स इकट्ठा नहीं कर सकते थे, तो वो लोग कुछ सोचकर पुलिस चीफ के पास चले जाते हैं, जो इनकी प्रॉब्लम्स जानने के बाद क्लियर कर देता है कि इंटरनल अफेयर्स पहले से ही हमारे पीछे पड़ी हुई है, तो हम लोग एविडेंस रूम से ड्रग चोरी नहीं कर सकते क्योंकि इसकी खबर इंटरनल अफेयर्स तक पहुंच जाएगी। मगर तुम चाहो तो ड्रग डीलर्स को लूट कर पाँच किलो ड्रग्स इकट्ठा कर सकते हो, मगर इस बारे में किसी को भी खबर नहीं लगनी चाहिए, वरना तुम सभी की नौकरी खतरे में पड़ सकती है। जो बात इन तीनों को पसंद नहीं आती है, मगर फिर भी वो लोग काम पर लग जाते हैं, जहां वो लोग सिटी में मौजूद ड्रग रनर्स पर नजर रखने लगते हैं। और जैसे ही वो ड्रग रनर्स ड्रग डील के लिए जाते थे, तैसे ही ये लोग उन ड्रग रनर्स को लूट लेते थे, जिससे कुछ ही दिनों में एक किलो ड्रग इकट्ठा हो जाता है। मगर इस सब की खबर एक ड्रग डीलर को लग चुकी थी, तो वो एक डील के दौरान इन तीनों पर हमला कर देता है, जहां इन सभी के बीच गर्मा गर्मी होने लगती है। मगर लास्ट मोमेंट पर वो ड्रग डीलर ग्रेग को पहचान लेता है कि ये बंदा तो एक पुलिस वाला है, जिससे उस डीलर को समझ आ जाता है कि सिटी में हो रही ड्रग चोरियां ये तीनों करवा रहे हैं। ऑब्वियसली पुलिस उनके धंधे में हाथ डालना चाहती है, तो वो चुपचाप यहाँ से चला जाता है। मगर वो बंदा काफी ज्यादा चालू था, जो सिटी में र्यूमर्स फैला देता है कि पुलिस वाले अब ड्रग डीलर्स को लूट रहे हैं, जिससे बाकी डीलर्स अलर्ट हो जाते हैं। साथ ही अब यश की पूरी तरह से सनक चुकी थी, क्योंकि अब एक डेंजरस क्रिमिनल ने उन्हें पहचान लिया था, जो उनके साथ साथ उनकी फैमिली को भी चोट पहुंचा सकता था। पर ग्रेग जैसे तैसे करके यश को शांत करा देता है, जिसके कुछ दिन बाद आमेल एंटोन से मिलने आ जाती है, क्योंकि ड्रग रॉबरी की खबर उसने भी सुन ली थी कि सिटी में दो पुलिस वाले ड्रग रनर्स को लूट रहे हैं। तो अब आमेल को खतरा महसूस होने लगा था, मगर एंटोइन जैसे तैसे करके आमेल को शांत करा देता है और फिर जल्द ही कुछ हफ्ते बीत जाते और अब ये लोग टेंशन में जीने लगे थे। तो एक दिन पेट्रोलिंग के दौरान इनके रेडियो पर हेल्प की रिक्वेस्ट आने लगती है, जहां एक पुलिस वाले पर हमला किया जा रहा था, मगर अब तक ग्रेग की पूरी तरह से सनक चुकी थी, जो अपने फेलो पुलिसमैन को बचाने नहीं जाता है। जिसके बाद वो लोग स्टेशन लौट जाते, जहां पर जैक्स नाम का पुलिस वाला मौजूद था, जो ग्रेग से पूछताछ करने लगता है कि जब तुम्हारे फेलो पुलिसमैन खतरे में पड़ चुके थे तब तुम उन्हें बचाने क्यों नहीं गए, जो बात ग्रेग को पसंद नहीं आती है। साथ ही ग्रेग जैक्स की यूनिट को भी इन्फॉर्म कर देता है कि वो लोग अपने इन्फॉर्मर के लिए पाँच किलो ड्रग इकट्ठा कर रहे हैं, ताकि उनका इन्फॉर्मर एक बिग कार्टल के बारे में इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सके। साथ ही चीफ इन सभी को ऑर्डर्स दे देता है कि अब तुम लोग नॉर्थ में चोरियां नहीं कर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर तुम लोगों को पहचान लिया गया है। तो लोग सिटी के दूसरे हिस्सों में चोरियां करने लगते हैं, जिसमें जैक की टीम भी इनकी मदद करने लगती है, जिससे कुछ ही दिनों में ड्रग्स इकट्ठा हो जाता है। तो पाँच किलो इकट्ठा होने की खुशी में ये लोग पार्टी करने लगते हैं, क्योंकि मिशन का टफ पार्ट तो अब शुरू होने वाला था।
जिसके तहत एंटोइन पाँच किलो ड्रग्स लेकर आमिल के पास चला जाता है, जो एंटोइन को कार्टल के बारे में जानकारी दे देती है कि तीन दिनों बाद ड्रग्स की काफी बड़ी शिपिंग आने वाली है, जो पीछे के किसी अपार्टमेंट में रखी जाएगी, क्योंकि पीछे मौजूद बिल्डिंग के किसी एक रूम में ड्रग कार्टल का स्टैश हाउस है, जहां वो लोग अपने ड्रग्स और कैश को स्टोर किया करते। जो जानकारी जानकर एंटोइन बिल्कुल भी खुश नहीं था, क्योंकि आमिल की जानकारी से वो ड्रग कार्टल्स तक पहुंच नहीं सकता था। तो आमिल उसे क्लियर कर देती है कि मुझे कार्टल के स्टैश हाउस के बारे में कुछ भी जानकारी नहीं है, मगर मैं तुम्हें ये बात बता सकती हूँ कि तीन दिन बाद एक ट्रक का शिपमेंट उस स्टैश हाउस में जाने वाला है, तो तुम उस बैग को फॉलो करते हुए स्टैश हाउस तक पहुंच सकते हो। मगर मेरी मानो तो इस केस में मत उलझो, क्योंकि वो लोग काफी ज्यादा खतरनाक हैं, जो बिना हेजिटेशन के पुलिस वालों पर गोलियां चला देंगे, जिससे काफी सारे पुलिस वाले मारे जाएंगे। जिस बात पर एंटोइन ध्यान नहीं देता है। जिसके बाद पुलिस की काफी सारी यूनिट अलग अलग जगह से उस बिल्डिंग पर नजर रखने लगती है, जिसमें कार्टल का स्टैश हाउस मौजूद था। और फिर जल्द ही ड्रग डील का दिन आ जाता है, जहां पुलिस वालों ने सभी जगह पर नजर बना रखी थी। तो उन्हें एक पीली रंग की सस्पिशियस कार नजर आ जाती है, जिसे दो मास्क वाले बंदे सर्च कर रहे थे। तो यश इस बारे में अपनी यूनिट को इन्फॉर्म कर देता है कि एक बंदा कार में मौजूद लोगों से किसी तरह की डील कर रहा था, जो डील खत्म हो जाने के बाद पास में ही बैठ जाता है। तो ग्रेग बाकी पुलिस वालों को ऑर्डर्स देने लगता है कि उस ड्रग डीलर से ज्यादा उसके पास मौजूद बैग जरूरी है, क्योंकि उस बैग को जैसे भी करके स्टैश हाउस तक पहुंचाया जाएगा। तो हम उस बैग को फॉलो करते हुए स्टैश हाउस तक जाने वाले हैं, मगर इनकी प्लानिंग धरी की धरी रह जाती है, क्योंकि कार्टल का एक मेंबर एंटोइन को पहचान लेता है, जो फिर जोर जोर से चिल्लाकर अपने पार्टनर्स को अलर्ट कर देता है। तो यहाँ पर भगदड़ मच जाती है, जिसका फायदा उठाकर वो ड्रग डीलर स्टैश हाउस की तरफ जाने लगता है। तो पुलिस वाले जल्दी से उसको चेज करने लगते, मगर उन्हें इस बात का अंदाजा नहीं हुआ था कि वो ड्रग डीलर काफी ज्यादा चालू था, जिसने भागते वक्त अपने बैग को दूसरे बंदे की तरफ फेंक दिया था, जो उस बैग को लेकर बिल्डिंग में एंटर कर जाता है। यानी पुलिस की प्लानिंग फेल होने वाली थी, मगर यश ने बिल्डिंग के ऊपर होने की वजह से ये सारा सीन देख लिया था। तो यश उस बंदे का पीछा करने लगता है, जिसे फॉलो करते हुए वो पांचवें फ्लोर तक पहुंच जाता है, जहां पर कार्टल का स्टैश हाउस मौजूद था। वहीं बाहर पुलिस और कार्टल के बीच तगड़ी फाइट चालू हो चुकी थी, जहां पुलिस वाले इन लोगों को अरेस्ट करने लगते हैं, मगर ग्रेग और एंटोइन को गड़बड़ का एहसास हो जाता है। तो वो लोग यश को फॉलो करते हुए बिल्डिंग में एंटर कर जाते हैं, जहां जल्द ही उन्हें यश मिल जाता है, जिसने अब तक कार्टल के स्टैश हाउस को ढूंढ लिया था।
जहां पर कार्टेल के मेंबर पैसों और ड्रग्स को ट्रांसफर करने वाले थे, तो वो लोग रूम में स्मोक ग्रेनेड फेंक कर हमला कर देते हैं। साथ ही इनका बैकअप भी यहाँ आ चुका था, जो जल्द ही स्टैश हाउस में मौजूद ड्रग डीलर्स को अरेस्ट कर लेते हैं। साथ ही इस स्टैश हाउस में मौजूद ड्रग्स और पैसों को जब्त कर लिया जाता है। तो इस मिशन के पूरा होने के बाद टीम काफी ज्यादा खुश थी, जो लोग फिर पुलिस स्टेशन में एंजॉय करने लगते हैं। साथ ही पुलिस चीफ जेरोम इनके काम की तारीफ करने लगता है, जिसके बाद एंटोइन आमिल को पांच किलो ड्रग्स और दे देता है, इस उम्मीद में कि आमिल अपनी न्यू लाइफ की शुरुआत करे। मगर अब एंटोइन को अंदाजा नहीं हुआ था कि उसकी लाइफ की धज्जियां उड़ने वाली थीं, क्योंकि इस सब के दो महीने बाद पुलिस इनके घर में रेड करने लगती है, जिस बात पर ग्रेग, एंटोइन और यश काफी ज्यादा कंफ्यूज थे कि उनके साथ ये सब क्यों किया जा रहा है, मगर उनके सवालों के कोई भी जवाब नहीं दिए जाते, बल्कि उन्हें तो कैप्चर करके इंटेरोगेट किया जाता है, जिसकी जिम्मेदारी डिटेक्टिव इयान को दी गई थी, जो ग्रेग की यूनिट पर चोरी और ड्रग डीलिंग के आरोप लगाने लगता है। जो बात जानकर टीम बिल्कुल भी खुश नहीं थी, क्योंकि ये सब तो उन्होंने चीफ जेरोम के कहने पर किया था। मगर इस बात पर डिटेक्टिव इयान को भरोसा नहीं होता है, जो इनसे कन्फेस करने की डिमांड करने लगता है। मगर अब ग्रेग की पूरी तरह से सनक चुकी थी, क्योंकि उन्हें उन्हीं के डिपार्टमेंट ने बिट्रे कर दिया था। ऑब्वियसली पुलिस डिपार्टमेंट उन्हें सेक्रीफाइस करना चाहता है ताकि उन्हें सेक्रीफाइस करके पुलिस की इमेज बचाई जा सके, जिसके लिए डिटेक्टिव इयान उसकी मुलाकात चीफ जेरोम और जज से करवा देता है, जो इन लोगों से पूछताछ करने लगती है, जिस दौरान जेरोम इन्हें बिट्रे कर देता है, क्योंकि उसने जज के सामने झूठ बोल दिया था कि मैंने ग्रेग की यूनिट को ड्रग्स चोरी करने के कैसे भी ऑर्डर्स नहीं दिए थे, ये सब उन लोगों ने मेरी बिना परमिशन के किया होगा। तो ये सब जानकर जज केस को फाइनलाइज कर देती है, जिसके तहत ग्रेग की यूनिट को जेल में बंद कर दिया जाता है। मगर जेल में मौजूद ज्यादातर प्रिजनर्स को इन लोगों ने ही अंदर भेजा हुआ था, तो वो लोग इन तीनों को शर्मिंदा करने लगते हैं। और फिर जल्द ही इस इंसिडेंट को टीवी पर शो किया जाता है, जहां ग्रेग और उसकी टीम को करप्ट कॉप्स बताया जा रहा था। ऑब्वियसली पुलिस वाले उन्हें बदनाम करके बाकी डिपार्टमेंट को बचाना चाहते थे, जो बात ग्रेग को पसंद नहीं आती है, तो वो एक दिन गुस्से में वार्डन पर भी हमला कर देता है, जिसके लिए ग्रेग की अच्छे से तुड़ाई कर दी जाती है। वहीं एंटोइन का लॉयर उसे क्लियर कर देता है कि तुम्हें अपने इन्फॉर्मर की डिटेल्स पुलिस से शेयर कर देनी चाहिए, जिसका नाम बाहर आते ही तुम पर से सभी चार्जेस को हटवा दिया जाएगा। मगर एंटोइन एक ईमानदार पुलिस वाला था, जो इतना सब हो जाने के बावजूद पुलिस वालों को आमिल की डिटेल्स नहीं देता है। जिसके बाद हमें यश की वाइफ दिखाई जाती है, जो जैक से मिलकर हेल्प मांगने लगती है ताकि वो जज के सामने गवाही दे सके कि ग्रेग और उसकी यूनिट जेरोम के ऑर्डर्स को फॉलो कर रहे थे। मगर इस सब के लिए जैक साफ इनकार कर देता है, क्योंकि ऐसा करने से भी ग्रेग और उसकी यूनिट आजाद नहीं हो पाएगी, जिस बात पर नोरा काफी ज्यादा कंफ्यूज थी तो पुलिस वाले उसे रिवील कर देते हैं कि उस इंसिडेंट के बारे में कुछ पावरफुल पॉलिटिशियंस को पता चल गया था जो इस इंसिडेंट का फायदा उठाना चाहते हैं और उन्हीं लोगों ने इस केस का बतंगड़ बना डाला है। वैसे भी ग्रेग की यूनिट ने इन्फॉर्मर को पे करने के लिए पांच किलो ड्रग्स चुराए थे, जो कि अपने आप में एक क्राइम था और इस न्यूज के बाहर आ जाने से पूरे डिपार्टमेंट की बदनामी होने वाली थी, क्योंकि इस ऑपरेशन में तो पूरा डिपार्टमेंट शामिल था। तो पुलिस की इमेज बचाने के लिए ग्रेग की यूनिट को स्केपगोट की तरह यूज किया जा रहा है ताकि उन्हें सेक्रीफाइस करके बाकी पुलिस डिपार्टमेंट को बचाया जा सके और वो लोग तब तक आजाद नहीं हो सकते जब तक कि वो लोग प्रूव ना कर दें कि उन लोगों के चुराए गए पांच किलो ड्रग इन्फॉर्मर को दिए गए थे। और तब तक यही माना जाएगा कि ग्रेग और टीम ने पांच किलो ड्रग्स चुरा कर बेच दिए होंगे, जिस बात को जानकर नोरा काफी ज्यादा अपसेट थी क्योंकि वो अपने हस्बैंड को किसी भी तरह से प्रोटेक्ट नहीं कर पा रही थी। तो वो कुछ सोचकर प्रिजन चली जाती है, जहां यश उसे देखकर काफी ज्यादा खुश था, मगर फिर भी वो अपनी वाइफ को एडवाइस करने लगता है कि तुम्हें मुझे भूलकर न्यू लाइफ चालू कर देनी चाहिए, जिस बात के लिए नोरा साफ इनकार कर देती है क्योंकि वो यश से बहुत ज्यादा प्यार करती थी। और फिर जल्दी कई महीने बीत जाते हैं, जहां जेल में ग्रेग की हालत काफी ज्यादा बिगड़ चुकी थी, जो दिन रोज पागल होता जा रहा था, जो बात यश और एंटोइन से देखी नहीं जाती है। तो एंटोइन अपने दोस्तों की खातिर पुलिस वालों को आमिल की इंफॉर्मेशन रिवील कर देता है, जिसे फिर जल्द ही अरेस्ट कर लिया जाता है, जहां पुलिस वालों को आमिल के पास पांच किलो ड्रग्स मिल जाते हैं, जिससे ये बात भी प्रूव हो जाती है कि ग्रेग की यूनिट ने पांच किलो ड्रग्स आमिल को देने के लिए चुराए होंगे। तो इस इन्वेस्टिगेशन के पूरा होते ही ग्रेग की यूनिट पर से सभी चार्जेस हटवा दिए जाते हैं, मगर वो लोग ग्रेग की यूनिट को इतनी आसानी से आजाद करना नहीं चाहते थे, जहां वो सबसे पहले ग्रेग को पुलिस फोर्स से निकाल देते हैं। साथ ही यश ने पुलिस यूनियन को ज्वाइन कर लिया था ताकि वो अपने फेलो पुलिसमैन को मैनेजमेंट से बचा सके। और रही बात एंटोइन की, उसे प्रिजन का नर्स बना दिया गया था क्योंकि पुलिस वालों को एंटोइन के घर से काफी सारा ड्रग्स मिला था, जिसके लिए एंटोइन को पनिशमेंट तो मिलनी थी। और इसी के साथ ये लॉ ऑर्डर और बिट्रेयल वाली मूवी एंड हो जाती है। सो गाइस, वीडियो के लिए लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हमें आपका सपोर्ट मिलता रहे।